नमस्कार दोस्तों, मैं raju bhakad आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम देखेंगे bhramari pranayam. तो सबसे पहले जानते हैं भ्रामरी इसे क्यों कहा जाता है। जैसे आपने भ्रमर देखा होगा, जो ब्लैक पी होता है वो अगर उड़ने लगता है तो उसके पंखों के आवाज़ से एक वाइब्रेशन, एक गुंजन तैयार हो जाती है और उसी के कारण, उसी से मोटिवेट होके जो है इसको भ्रामरी यानी भ्रमर का गुंजन कहा जाता है। तो वही उसी तरीके से आवाज़ जो है हमें भ्रामरी यानी भ्रमर, भ्रमर की आवाज़ हमें प्रोड्यूस करनी है, तैयार करनी है जब हम एक्सेल करेंगे तब। तो दोस्तों आइए जानते हैं सबसे पहले भ्रामरी करने के फ़ायदे क्या-क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले भ्रामरी का फ़ायदा अगर हमारे देखे जाए, हम देखे जाए तो यहाँ पे हमारी डेली लाइफ में इसका यूज़ बहुत ज़्यादा है और इसके फ़ायदे भी बहुत ही ज़्यादा है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें हमारे डेली लाइफ की तो हमारा लाइफस्टाइल अभी बहुत चेंज हो गया है। हमारे काम करने का तरीका, हमारे खाने के, खाने का तरीका, हमारे जो खाना है वो चेंज हो गया है। तो इसके कारण जो है ज़्यादा तेल, ज़्यादा मसाले, इसके कारण हमारा पित्त बढ़ जाता है और पित्त बढ़ने के कारण हमारे, हमारे जो बॉडी में है पित्त का प्रमाण ज़्यादा होने से एग्रीवेशन है, जो एंगर का, गुस्सा करना, टेंशन, ये सारी चीज़ें और काम की स्ट्रेस की वजह से जो है हमारी लाइफ जो है टेंशन भरी हो चुकी है। तो ये सारी चीज़ें इसके कारण जो है हमारी लाइफ अभी जो है बहुत ही अलग कगार पे है। तो ये जो टेंशन है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है, ये सारी कम करने के लिए हम जो है भ्रामरी का अगर अभ्यास करते हैं हर रोज़ या फिर रेगुलर बेसिस पे, तो हमारा जो टेंशन है, स्ट्रेस है, वो कम हो जाता है। वही अगर किसी को इंसोमेनिया है, नींद नहीं आती है रात को, बहुत से लोग कहते हैं कि मुझे रात को नींद नहीं आती है, कुछ ऐसे बताओ, कुछ ऐसा प्रैक्टिस बताओ जिससे हमें नींद आ जाए। तो भ्रामरी एक ऐसा प्रैक्टिस है, एक ऐसा अभ्यास है जिसके कारण, जिसके प्रैक्टिस से जो है, जिसके वाइब्रेशन से आपको नींद आना स्टार्ट हो जाएगा, आपकी बॉडी रिलैक्स हो जाएगी। नींद न आने के बहुत सारे कारण होते हैं जिसमें स्ट्रेस, टेंशन ये भी एक कारण है और उसी स्ट्रेस को, टेंशन को ही ख़त्म किया जाए तो नींद आना स्वाभाविक है। तो आपको जो है बस आपको प्रैक्टिस करना है, इसे रेगुलर अभ्यास करना है इसका। तो इसके कारण जो भी आपका स्ट्रेस है, टेंशन है, वो सारा कम हो जाएगा। बस आपको जो है रेगुलर अभ्यास करना है। मैं इसे रेगुलर अभ्यास करना है, इस पे ज़्यादा फोकस इसलिए कर रहा हूँ कि कोई भी चीज़ आप अगर निरंतर करते हैं तो उसका फल आपको अच्छे से मिलता है, ना कि एक दिन किया और एक महीने बाद। चलो आइए दोस्तों जानते हैं आगे का कि किस तरीके से आप भ्रामरी कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको जो है किसी भी मेडिटेटिव आसन में मेडिटेटिव आसन में बैठ जाना है, पलथी मार के बैठ जाना है। आप पद्मासन में भी बैठ सकते हो, अर्ध पद्मासन में भी बैठ सकते हो, या फिर सिंपल लेग पोस्चर में भी आप बैठ सकते हो। अगर आपको बैठना भी है तो वज्रासन और वज्रासन, अगर आप नीचे इस तरीके से नहीं बैठ सकते हो तो आप चेयर पे भी बैठ के प्रैक्टिस कर सकते हो। बस आपको ध्यान देना है कि आपकी रीढ़ की हड्डी जो है आपको सीधी रखनी है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो है इस तरीके से बैठने के बाद सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि किस तरीके से, किन किन तरीकों से जो है आप भ्रामरी का अभ्यास कर सकते हो। सबसे पहला तरीका होता है आप कुछ भी उंगलियां यूज़ ना करें। जैसे हम जो है पहले मैं बताता हूँ कि उंगलियों के साथ किस तरीके से किया जाता है, फिर बाद में बोलते हैं कि विदाउट उंगलियां, ठीक है। सबसे पहले आता है शांभवी वाला, जिसमें हम आंखें बंद कर देते हैं, कान को बंद कर देते हैं, इस तरीके से जो है अभ्यास होता है। यहाँ से हम जो है ये वाला पोस्चर शांभवी मुद्रा जो है, हम षण्मुखी मुद्रा जो है ये यूज़ करते हैं। तो षण्मुखी मुद्रा आप यूज़ कर सकते हो। दूसरा है आप उंगलियों के सहारे ये प्रैक्टिस कर सकते हो, जिसके कारण क्या होता है आपको ये एयर लोब जो है आपका बंद करना होता है इस तरीके से, और आपको humming sound भ्रामरी का आवाज़ निकालना है। ये दो तरीके हैं। दूसरा तीसरा तरीका है आप ना कुछ यूज़ करो, ना हाथ का यूज़ करो, ना उंगलियों का यूज़ करो, ठीक है। तो पहले दो जो है इसलिए कि उन अलग-अलग मुद्राओं का जो है अलग-अलग फ़ायदा होता है। अगर आप देखा जाए कि इस तरीके से अगर आप अपने कान बंद कर देते हो तो इसका एक और फ़ायदा है कि अगर आप कहीं पे ऐसी जगह पे प्रैक्टिस कर रहे हो जहाँ पे बाहर की तरफ बहुत शोरगुल है, आवाज़ बहुत ही ज़्यादा आ रही है, तो उस टाइम आप जो है अपने कान को बंद कर लीजिए और उस आवाज़ से थोड़ा सा, उस आवाज़ को थोड़ा सा कम कर सकते हो ताकि आप अपने अभ्यास पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सको। तो दोस्तों आइए तीसरा वाला प्रैक्टिस जो है आपको कुछ भी नहीं करना है, हाथों का यूज़ नहीं करना है, कुछ भी नहीं, बस आपको जो है इस तरीके से चिन्ह मुद्रा में जो है हाथ रखने हैं और आपको जो है भ्रामरी का आवाज़ निकालना है। तो इन तरीकों से, तीन तरीकों से जो है आप आवाज़ या फिर जो हमारी भ्रामरी का भ्रामरी है उस तरीके से आप कर सकते हो। इसमें अगर देखा जाए भ्रामरी का आवाज़ किस तरीके से आपको निकालना है, तो आपने देखा होगा कि जब हम ओमकार का उच्चारण करते हैं तो आखिरी वाला जो मकार होता है, जो जिस तरीके से हम मकार का यूज़ करते हैं, उच्चारण करते हैं, उसी तरीके से जो है हमें humming sound भी निकालना है। लेकिन मकार वाला जो प्रैक्टिस है, जैसे हमने यहाँ से स्टार्ट किया है, तो हम उसे डेलिकेटली नीचे लेके आते हैं, मतलब उस पीच को जो है हमारे वाइब्रेशन के पीच को यहाँ से नीचे लाना स्टार्ट कर देते हैं जब हमारी ब्रेथ कम होने लगती है। तो ये जो है भ्रामरी में नहीं होना चाहिए। जो आपने शुरुआती से जो वाइब्रेशन स्टार्ट किया है वही आपको आखिरी तक रखना है। जैसे आपने यहाँ से वाइब्रेशन स्टार्ट किया है, तो आपको अगर लग रहा है, जहाँ पे भी आपको लग रहा है कि आपकी ब्रेथ जो है ख़त्म हो रही है, ब्रेथ ख़त्म होने आ रही है, तब आपको रुक जाना है, फिर से इनहेल करना है और एक्सहेल करते जाना है, ताकि जो वाइब्रेशंस की क्वालिटी है वही बने रहे और वाइब्रेशन ज़्यादा से ज़्यादा जो है फील होते रहे और आपको ब्रेन को एक्टिवेट करते रहे और आपको जो है रिलैक्स करते रहे। ठीक है, तो आपको वाइब्रेशन जो है हमिंग के जैसे करना है, ना कि मकार के जैसा, नीचे नहीं लाना है। अगर आप एडवांस प्रैक्टिशनर हो तो आप जो है रेशो को फॉलो कर सकते हो। जैसे कि आपने इनहेल के लिए चार सेकंड लगाए, एक्सहेल के लिए कोशिश कीजिए चार और उसके डबल टाइम लगाने का। मतलब आप इनहेल कर रहे हो चार सेकंड में, तो आपको एक्सहेल करने के लिए कोशिश करनी है कि आप आठ सेकंड में जो है आपको एक्सहेल कंप्लीट करना है, कोशिश करना है। नहीं तो आप इनिशियली जो है प्रैक्टिस जो हम नॉर्मली कर रहे हैं वही रखे रखे तो भी चलेगा, लेकिन इसको जो है आपको ज़्यादा ज़्यादा जो है एक्सटेंड करने की फोर्सफुली कोशिश नहीं करनी है। ठीक है, तो जस्ट दोस्तों हम एक बार प्रैक्टिस करके देखते हैं कि किस तरीके से हमें जो है भ्रामरी का प्रैक्टिस करना है। तो सबसे पहले अगर आप जो भी पोजीशन, जो भी हैंड गेस्चर आपको यूज़ करना है आप यूज़ कर सकते हो, जैसे षण्मुखी मुद्रा, ये उंगलियों का यूज़ या फिर विदाउट। तो आपको जो है ध्यान देना है आपके इनहेल और वाइब्रेशंस पे। आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है वाइब्रेशन क्रिएट करने की कोशिश करनी है। तो आप इस तरीके से बैठेंगे, ठीक है। अगर मैं बता रहा हूँ इसलिए कि अगर आप इस तरीके से प्रैक्टिस कर रहे हो या फिर इस तरीके से प्रैक्टिस कर रहे हो षण्मुखी, तो कई बार होता है कि हम ज़्यादा देर, ज़्यादा समय तक यहाँ पे बैठ नहीं पाते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि आपके शोल्डर अगर पेन है, हाथों में दर्द हो रहा है, तो आप यहाँ इस तरीके से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो वो अवॉइड किया तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। बस आप इस तरीके से एक जगह ढूंढ लीजिए अपने ही रूम में, अपने ही घर में, जहाँ पे शांति रहे, थोड़ा सा आवाज़ शोरगुल कम रहे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको इस तरीके से बैठ जाना है या फिर आप उंगलियों का यूज़ कर सकते हो। सांस भरनी है।
ठीक है, तो आपने देखा कि मैंने जो है humming sound जो है humming sound के जैसा किया, मकार जैसा नहीं। तो इस तरीके से नहीं करना है, जैसे मैंने आपको बताया, बस सेम फॉलो करने की कोशिश कर लीजिए। अगर आपको यहाँ पे जैसे कि ज़्यादा से ज़्यादा वाइब्रेशन तैयार करना है तो आपको ध्यान रखना है कि आप जो है खाली पेट इस प्रैक्टिस की, इस अभ्यास का जो है आपको जो है अभ्यास करना है इस pranayama का। तो जब भी आप मॉर्निंग में अर्ली मॉर्निंग करते हो तो भी बहुत अच्छा है। अगर आप लेट नाइट करते हो, जैसे अगर किसी का टाइमिंग होता है जॉब का या फिर कोई काम ख़त्म करता है रात के दस बजे ग्यारह बजे, उस टाइम भी खाली पेट, जैसे मतलब खाना तो आपने आठ बजे खा लिया तो फिर दस साढ़े दस बजे आपको अगर करना है तो कर सकते हो। नींद या फिर लेटने से पहले आप ये प्रैक्टिस कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना है ज़्यादा से ज़्यादा वाइब्रेशंस तैयार हो। और आपको जो है कोशिश करिए कि पीठ की जो री, रीढ़ की हड्डी जो है आपको जो है सीधी रखनी इस तरीके से, ताकि आप जो है स्पाइन को अच्छे से रख पाए और ज़्यादा से ज़्यादा वाइब्रेशन चेस्ट में तैयार हो जाए। एब्डोमेन जहाँ पे भी आपको वाइब्रेशंस फील हो रहे हैं, बस आपको ध्यान देना है। तो इस प्रकार से जो है आप एक ही pranayama करके जो है एंजाइटी, डिप्रेशन और अपने ढेर सारे टेंशन को दूर कर सकते हो बस एक ही pranayama से, और वो है Bhramari. तो दोस्तों इसी के साथ रुकते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं। धन्यवाद।